हेलो एव्रिवन वेल्कम बेक टो यूर ओन चैनल साइन्टिया जीवे कि तुसी जान देऊं आप अपने चैनल ते साइन्स दी प्रिप्रेशन कार रहे हैं अगर तुसी चैनल ते न्यूं होता चैनल नो सब्सक्राइब कर लो बैल आइकन नो प्रेस कर लो सो देट आनो डेली दी अपडेट मिल दी रवे अज अपा गल करांगे फिजिक्स दी मास्टर केडर दी जो सीरी स्टार्ट किती हुई है उसनों कॉंटिन्यू करांगे उसदा नेक्स चैप्टर करांगे उसदा नेक्स टॉपिक करांगे जो अपा इलेक्ट्रोनिक से स्टार्ट किती हुई है उसदा अज अपा नेक्स यह जो डिवाइस है यूस किता जान्द है तो इंक्रीज दा एंप्लिट्यूड नो इंक्रीज करने लिए किस दा एंप्लिट्यूड नो इंक्रीज करने इंपुट सिगनल दा एंप्लिट्यूड नो इंक्रीज करने देखो मेन कम किया है इंपुट सिगनल जो अपपर प्रव जादा चेंज किते बिना अपने कोल एंप्लीट्यूड की होजेगा इंक्रीज होजेगा किस तरह होएगा जदो आपा इंपुट सिगनल की करदांगे इंपुट सिगनल इंक्रीज होजेगा जदो एंप्लीफाय नो यूज करके जिद्या होन अगर मैं गल करां देखो सब्तों पहला मैंने कोई वी इंपुट सिगनल प्रवाइड कीता इस तरह नाल है इंपुट सिगनल उपर वाले नो पॉजिटिव बोल या निचे वाले नो नेगिटिव इंपुट ते आउटपुट अपा शिखलांगे अपने इंपुट प्रवाइड कीती किस नो प्रवाइड कीती है एक एंपुट अप्रिफायर अगर आपपा डाइग्राम बनाएगे तक किस तरह बंद है इस तरह नाल बनेगा एंप्रिफायर ये थोड़ा जरक टेंगल चाजेगा रुको हां जी ए अपने कोल की है एंप्रिफायर इस तरह नाल जदो देखो इंपुट देता अपा इस एंप्रिफायर नो अपने कोल की फॉर्मेशन होएगी आउटपुट हुन आउटपुट सबतो पहलना जो मैं नेगिटिफ पॉजटिव एंपने कोल आउटपुट है कॉमनमीटर ये जादा तर अपा यूज करांगे अपा आउटपुट जो आएगी क्योंकि जो दि एधी एफिशनशी की हुन दिये है इसलिए ज़ादा तर अपा कॉमनमीटर यूस करांगे बट अप़न तो दोन्न फाइर समझना बहुत ज़रूरी है नेक्स अगर आप गल करें देखो नेक्स अप गल करांगे कि किस वेदेनाल इनना दी वरकिंग होएगी इनना दी वरकिंग नो समझ दिया इनने विच की बनाई है हैंन मेड सब पहले आपका डिसकस करांगे कॉमन एंपींटर एन पींटर एसी मैं तो देखो एन पींटर दे विच अगर आपका ज़ गाल करिए पी सेंटर दे विच और MP3-000 अंच सब्सक्राइब यौख कर यह संथे से जक्राइब और यौटिषे एपने कोल्वी नहीं हों लुटे Хांगल यौखनेरी टील यौट में अगर जब भी यौखने पने महता है सब्सक्राइमल्ड आ पर पर बेटरिस करें सब्सक्राइब टीलिकव होन दा है यह अपने कोल की हों दियाने DC, मतब DC क्रंट फ्लो करवान दिया, बट अगर अपने कोल गल करिये, जो अपने कोल कपेस्टर है, यह सिरफ ते सिरफ अगर अपने इन्पूट देती, जिद्धा आप मैंने तो आपने पिछे करवाया, अपने इन्पूट प्रवाइड किती है यह अपने कोई ना कोई आउटपूट देंगे, यह सब तो पहला की करनगे, जो फर्स्ट कपेस्टर है, यह DC नू की कर लेगा, ब्लोक, बट AC क्रंट नू की करवादेगा, पास करवादेगा, देखो, IB क्रंट की है, फ्लो कर रहे हैं, ता इस तो अगर मैं गल करा, अपने चुछ निखनी था, अंदी है, देखो, हुन ऐस दे विच, फोर्वर्ड बाइस बनेगा, विद बैटरी VBD, देखो, empezar बाइस बनेगा, जदो अगर आपने कोई, और अपने कोई, अपने कोई, फी है, अपने एरो शोर्ग होज था, यह निनक करवाए हो है, तो जुन समझ और आई होप समझ भी आ रहे ता एस दे विच अगर अपपा गल करें common ammeter अपना की होजेगा reverse bias होजेगा किदना होएगा reverse bias जदों अपाने की है देखो और कोई वी ac input की है कोई वी ac input apply करिए ता जड़े electrons ने देखो अगर मैं थे लिखा no ac input is applied नो, AC मतलब की होंदे अपने को, alternative current AC input is applied, अपने कोई भी AC input applied नहीं किती, ता जड़े अपने कोई इलेक्ट्रोंज ने, अमीटर दे, अमीटर चो जड़े इलेक्ट्रोंज प्रेजेंट है, देखो, NPN न, ता NPN दी अगर आपका गल करिये, N दे विच की प्रेजेंट होंगे, N केड़ाई, अपने कोई A हे वाला, अमीटर वाला है, ता जड़े इलेक्ट्रों होंगे, अमीटर दे, ओर रिपैल होंगे, किस दे द्वारा रिपैल किते जानगे, A हे बाई, किस द्वारा रिपैल होंगे, जो negative terminal नाल міँचे है, किस नाल अटैच है, negative terminal नाल, ओ की करनगे पहग़गों खर में रिपल करनल है कि टे नाल ईपने आपनेकों वी बी पेंक्व है एदा नेगतिव टर्मीनल है यह गताल टरमीनल जबेंकराणछ नftig मोत्सक्राण कि ऐड़ाई ड्ह Mostly ऑ मिंवनूनů saliva कि सब्यदो अपने को इंक्रीज हो जेगा आई होप तोनों पाइंट समझागे देखो कोई भी एसी इंपुट अपलाई नहीं किती ता जेड़े इलेक्ट्रोन प्रेजन ने ओहो रिपल होनगे इस नेगटीव जो बैटरी दी साइड है टर्मिनल है रिपल्शन होन करके अपने को अमीटर करंट की हो जुगा इंक्रीज हो जुगा देखो जे अमीटर करंट इंक्रीज होए ता अपने को अमीटर करंट भी की होएगा इंक्रीज होएगा अगर अपने को अमीटर करंट की बनेगी अपने कोल इक्वेशन बन जेगी IE is equal to IB plus IC means जदो अपा base करंट नू collector करंट दे विच जो add करदांगे ता अपने कोल की आजेगा ammeter करंट आजेगा clear होया I hope तो अनू समझ आ चुक्या next अगर अपा गल करिये ता एधी output किद्दा आएगी output देखो होना अगर आपा गल करिये अपा ने न न वोल्टेज प्रोवाइड किती V note ता किद्दा आएगी अपा equation लिखिए VCC देखो VCC जो voltage है अपने कोल R एप्रेजेंट है इस दे विच वी की होएगा same एहे की करेगी AC नू ता pass out होन देदेगा जो कपेस्टर C टो लगया है बट DC नू की कर लेगा ब्लोक कर लेगा ता एदे नाल जो अपनी output बनेगी V output बनेगी ओ किद्दा बनेगी VCC माइनस ICRC अपा करंट जो कपेस्टर दै सोरी collector करंट नू ते जो resistance है उसनों की कर दाँगे इनना दे product नो माइनस कर दाँगे जिद्द जिद्द आपा प्रवाइड करी जावांगे इनना दे विच की होगा चेंज होई जाओगा होन देखो अपने कोल output की दा बनेगी अपने कोल output इस तरह नाल बनेगी मैंने तो नो a meter दी उपर output करवाई सी इस तरह नाल है ता इस दे नाल की है जिद्द जिद्द होँ जिए अगर अपने 50 दित्ता ता अपने कोल की है अपने कोल माइनस कर के अगर 50 वोल्टेज है ते अपने कोल current ते resistance 70 है ते इद्दरों माइनस कर के आजेगा किनना आगया माइनस 20 then next value values पुट कर के आपा easily निकाल सकते अग्गे अगर आपा गल करिये phase relation दी इनना दे phase relation दी गल करिये तो देखो अगर मैं AC नो applied कर दिनिया अगर मैं AC नो की करूंगी applied कर दिनिया तो जड़ी initial positive half cycle है starting वाला जो positive half cycle है ओ की हो जेगा इस ते apply हो जुगा की करेगा ओ forward bicing कर देगा की करेगा अपने को forward bicing show करेगा किस दे नाल of base ammeter जो ammeter दा की है अपने को base है ammeter base दे नाल की करेगा forward bicing show करेगा तो जेड़ा ammeter current है increase हो जुगा देखो अगर आपा first जो अपने equation लई सी की equation लई सी आपा कि जो ammeter current होंदे ओ कि इसदे equal होंदे base current plus collector current दे clear तो जो अगर icrl की अपना potential की हो जुगा drop हो जुगा icrl जदो आपा minus करांगे vcc दे विच्चो तो अगर आपा गल करिए is the which जदो आपाने की किता collector current increase हो गया first equation दे according is the according किया collector current भी increase हो जुगा तो जेड़ी negative value है ओ भी की हो जुगी increase तो आपानो की है जो output मिलूगी वो य negative output मिलूगी अपानो किस दे लई positive input दे लई मतलब की है अपने कोल जदो अपने कोल first equation दे according collector current increase हो य ता अपने कोल की है जो icrcc मतलब icrc है I think मैं उद्दर लिख्या सी ov की हो equation की सी v0 is equal to vcc minus icrc जदो अपाने की किता icrc v increase हो जदो collector current की हो य इंक्रीज हो ज़ाँ हुन collector current भी increase हो गया icrc v increase हो गया second equation दे according ता जदो अपाने negative value increase कर दे आपा मतलब अगर अपा गल करिये मैंने negative value अपनो आउटपुट दे मिलूगी अगर अपने कोल input की है positive है let कार लो देखो उने में द्वारा दस दिया देखो उन अपाने negative output कर दो मिलिया जदो अपने कोल positive input है एमें बनाई सी न मैंने आप positive input सी अपनो output की मिली है negative मिली है इद्दा हुन तुस्तान ज़ादा clear हो जेगा कि जदो मैं positive input देती ता मैंनो negative की मिलूगी आउटपुट मिलूगी clear लेट कार लो गया दे negative half cycle apply करता हुन मैंने की किता negative I hope तो नो अवाज दी disturbance थोड़ी जी अज बार काम चल रहे है तो उस दी sorry समझन दी कोशिश करियो negative half cycle अगर मैं apply कर दिया negative half cycle अगर मैं apply कर दिया ता ओ की करेगा किस दी जो forward by sing हो रही हो थे clear तो एज दे नाल की होएगा clear negative half cycle अगर आप apply कर दिया जो oppose करेगा forward by sing दी किस दी base a meter junction दी किस कर की कर रहे है जो अपना a meter current है ओ की होगया decrease अगर a meter current decrease होया तो first question दे according अपना जो collector current हो भी decrease हो जुगा अगर अपने कोल first equation दे according a meter current decrease हो गया क्योंकि अपने negative half cycle अपलाई किते है तो collector current भी increase हो गया अगर अपने कोल अपने कोल collector current है अगर अपना decrease हो गया तो अपने कोल ICRCC second equation दे विच OV की होजेगी decrease होजेगी फिर अपनों की obtained होएगी negative output फिर अपनों की obtain होएगी negative output ता अपनों इस सब तो clear हो रहे है कि अगर अपनों input AC apply कर दिया input की apply कर दिया AC apply कर दिया ता अपनों अगर अपनों गल करिए अपनों output अप्टेइन हो रही है clear जिदा अगर मैं गल करा मैंने input अगर प्रवाइड किती है कितना किती positive negative ता अपनों की मिल रहे है अगर अपनों change कर दिये ता अपनों किस way नाल मिल रहे है 180 दे phase नाल नीचे की अपने को negative ऊपर किया 180 डिग्री दे phase नाल की मिलेगी output मिलेगी इस I hope ता अपनों amplifier clear हो चुकिया है कोई भी doubt नहीं अगर अगर अपनों गल करिए अगर अपनों नेकोल माइक है example नहीं माइक दे विच ना अपनों बोल दें इस तरह नाल ठीक है माइक दे विच जदो बोल दें ओ ड्रेक्ट स्पीकर नाल अटैच नहीं हुंदा ठीक है ड्रेक्ट स्पीकर नाल नहीं अटैच हुंदा जो माइक है न यह की करेगा जो माइक है पहला एहे electrical signal दे विच की है convert करेगा जो अवाज आपा बोल दी है बोल लें आ या कुछ किते है तो ओ हो की होएगा amplifier की है जो sound नो बाहर release करेगा electrical signal दे विच होएगा तो ओ उसनो की है थोड़ा जब वदा की की करेगा बाहर निकालेगा तो फिर speaker नाल अटैच होके जो अवाज आएगी सिद्ध ड्रेक्ट नी होगा तुसी एग बोक्स देखे भी होने amplifier लगए होए अगर तुसी जदो अपा कोई मेरीज वगेरा ते डीजे लगए होंदे ता उन्ना दे जो माइक होंदे है speaker नाल नी ड्रेक्ट अटैच होंदे amplifier नाल विच की है एक circuit होंदे है जो अटैच किता होंदे है clear? I hope तो नों समझ आ गया next अगर अपा गल करिए negative input cycle अगर अपने कोल अपा वैसे गल कर ली negative input cycle है ता अपने कोल IE decrease होजेगा ता ICV decrease होजेगा ICRL की होएगा AV की होजेगा decrease होजेगा अपने कोल VCC increase होएगी ता VCE minus ICRL decrease होजेगा amplify positive half cycle obtained होजगा यह में सारा डिसकस कर चुकिया एक वर रवीजन दासती तो अन्नों clear next अप अगर करांगे characteristics दी हाँ जी characteristics देखिए अगर अप आउटपुट voltage जो output voltage है अपने कोल ओ की होएगी इस out of phase होएगी की होएगी out of phase next अगर अप अप अपने कोल इन्पुट रिजिस्टेंस की होएगा moderate अगर अप अप अपने को लो होएगा जो इन्पुट रिजिस्टेंस है इन्पुट रिजिस्टेंस है नेक्स्ट अगर आपका गल करिए voltage gain दी voltage gain दी अगर मैं गल करा voltage gain किद्दा निकाल दें आपका a c a v किद्दा निकाल दें delta vc voltage of collector upon voltage of base किद्दा दी अगर आपका voltage की होएगी ohms law current into resistance ic rl value put कर दिनने ib rl sorry ता इस तो की बनेगा होने a अपने कोल की है a हे अपने कोल की चीज होंदी है beta into null की आजेगा अपने कोल x ले लेन या जिनना resistance की होई अपने gain ता अगर अपने कोल voltage gain higher होएगी than किस्तों common base common ammeter दे विज्जो voltage होएगी higher होएगी mainly अगर आपका beta दी गल करिये greater than किस्तों होएगा अपने कोल one होएगा next अगर आपका कल करिये load resistance greater than किस्तों होएगा r i clear i hope तो अनो topic clear होगे next आपका गल करांगे power gain दी देखो power gain दी अगर मैं गल करां देखो power gain की उन्दे power gain power की इसदे इक करों दी जिननी voltage gain होई अपने कोल into अगर आपका गल करिये जिनना current gain होएग ता voltage gain किननी होई अपने कोल beta into अपने resistance gain सी अनों आपका की लिख सकदेया r l by r i लिख सकदेया into जिनना current gain होगा current gain भी मैं beta नल शो करता ता अपने कोल की बन गया beta square बन गया beta square बन गया ता इसदा मतलब की है power gain V अपने कोल की होएगी वैसे अगर मैं नॉर्मली दसा high हों दिया की देना लो common base देना लो clear i hope to know points clear हो चुके है next अगर आपका गल करिये की की conditions हों दिया अने amplification करन दे ले conditions for amplification amplification करन दे ले की conditions होनी याँ की ने अपने कोल जरूरी है सब तो पहला अगर मैं गल करा condition of having अगर आपका गल करिये कोई भी signal नहीं है condition की अगर ऐस time अपने कोल कोई signal नहीं प्रेजन था क्या जंद है क्या जंद है अगर की है कोई भी signal present नहीं है clear देखो उन voltage अपने कोल की सी collector emitter की इसदे एक कोल है VCC minus IC RL ता अगर अपका इनना दे विच values put कार दिने हैं देखो की अगर अपका गल करिये इसदे विच IC दी value निकाल दिये ता IC दी value की मैं बनूँ अगर मैं RL नो डिवाइड का minus 1 by minus 1 by RL VCE plus VCC by RL इद्दा बन जेगी अब मैंने की किता current दी value निकाल दी collector current दी ता अगर अपका गल करिये collector current दी voltage maximum ता होगी अगर अपने कोल या ता collector current 0 है या अपने कोल जो voltage है ammeter दी collector, ammeter दी ओ equal होगी collector दे ठीक है जी collector दे equal होगी common collector दे या फिर VCC अगर अपने कोल 0 है then if first है VCC 0 है ता IC की दे equal होजेगा VCC by RL ता अपने कोल 2 conditions बन गिया या ता current 0 होगा या second की या voltage 0 होगी ता SV देना तुसी कार सकते हो conditions की है या ता proper 0 signal होना चाहिए minimum अगर अपने क्रंट दे रहे है sorry minimum voltage दे रहे है at any instant अपने minimum voltage दमांगे कि इस दी voltage ammeter based दी या अगर अगर अपने minimum की होगी voltage common collector दी या तो सित्यान रखने clear I hope तानों समझ आ गया कुछ point होर भी याद रखने जिमें ammeter दी अगर गल करिये forward based होगा forward biased अगर अपना गल करिये collector की होगा reverse biased अगर अपना गल करिये यह किये जड़ी biising होगी यह कुछ conditions दी होगी अगर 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 करिये common ammeter दी होगा क्योंकि आपने कॉल पॉइंस याद रखन वाले है means fully अगर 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 result है जो सब तो पहला की है अगर current gain current gain IG लिखरिया में and voltage gain जादा है किस तो unity तो यह दोनों की है more than unity है next second point याद रखन वाला की सी input ते output resistance की है intermediate होगे input and output जो अपने को resistance होगे intermediate होगे किस दे विचकार जो अपना common base होएगा and common collector होगे input ते output resistance common base ते common collector intermediate होगे next जो third point है introduce करांगे phase की होगे reverse होगे की दे विच रिवर्स होगे input ते output voltage input and output voltage दे विचकी होगे phase reverse होगे तुसी त्यान रखने ये ता गल होगी common ammeter दी next आप गल करांगे common base दी common base mode दे विच देखो current gain होगे current gain ये less than unity होगे voltage gain दी अगर आप गल करिए ए अप्रोक्सिमेटली collector जो collector ammeter है उसदे equal होगा means near about one तो जादा ही होगा next अगर आप गल करिए input ते output resistance इसदे विच अगर आप गल करिए third point दी उसदे विच की intermediate होगे इस विच जो input ते output resistance है एक की होगे low होगे या high हो सकते low and high हो सकते बाकि जो three more किसे जो cut होगे किसे जो high होगे यह use किते जान्दे ने जो मतलब common base वाल है use किता जान्दे मेली impedance नो match करने to match the impedance impedance नो match करना high to low level जो setup किते है उनो match करने लही किता जान्दे next है अपने कुल collector collector अगर आपा गल करिये common collector mode इस दे विच जो current gain होगा ओक इस दे approximately equal होगा common ammeter mode दे means voltage gain है इस जो less than one होगा पिछले दे विच अगर आपा गल करिये voltage gain common ammeter दे near about equal सी ते current gain की सी less than इस दे विच opposite है उल्ट है उस नालो resistance जो इदी input ते output resistance है ओ की होएगी highest होएगी जादा बहुत जादा होएगी या बहुत cut होएगी lowest होएगी किस दे नालो जो बाकी three modes है जो तिन modes ने उनना नालो यह use किता जान्द है जो common collector है यह use किता जान्द है power amplifier दी तरह power amplifier दी तरह I hope तो अन्नो clear हो चुके है कोई वी doubt नहीं रहा होना अगर doubt होया प्लीज comment box से विच दास दियों feedback देना ना पुलियों feedback जरूर देयों कि तो अन्नो video किता दि लगी है video नो like करियों share करियों अपने friends देना telegram group नो join कर लियों updates लई thank you so much thank you